लेटेस्ट Updates के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
दुनिया भर के बड़े बड़े देशों के लिए इस समय बहुत बुरा दौर गुजर रहा है। COVID-19 के कारण देशों को आर्थिक नुकसान तो उठाना ही पड़ रहा है, साथ ही मानव क्षति का भी बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका में तो COVID-19 का खतरा बहुत अधिक बढ़ गया है। अमेरिका में कोरोना का सबसे ज्यादा असर देखने को मिल रहा है। सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार अमेरिका में पिछले 24 घंटे में एक हज़ार दो सौ सैंतीस लोगों की मौत हो चुकी है। बहरहाल इसी बीच अमेरिका के लिए एक सुखद खबर सामने आ रही है। हाल ही में अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित एक कंपनी ने दावा किया है कि उसने कोरोना वायरस का इलाज खोज लिया है। कंपनी के मुताबिक उन्होंने S T I one four nine nine नाम की एंटीबॉडी बना ली है, जो कोरोना के संक्रमण को फैलने से सौ फीसदी तक रोकने में सफल हो सकती है। गौरतलब है कि इससे पहले इजरायल और इटली ने भी दावा किया था कि उन्होंने कोरोना वायरस की वैक्सीन तैयार कर ली है। बता दें कि अमेरिका में कोरोना वायरस के अब तक चौदह लाख सड़सठ हजार दो सौ तिरासी मामले सामने आ चुके हैं। यहां अब तक कुल अट्ठासी हजार सात सौ तीस लोगों की मौत हो चुकी है। साथ ही अमेरिका ने चीन के वुहान सिटी से उठे इस खतरनाक वायरस के चलते चीन से काफी नाराजगी भी जाहिर की है। हाल ही में अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कोरोना वायरस वैश्विक महामारी से निपटने के मामले में चीनी नेतृत्व के प्रति अपनी नाराजगी के संकेत देते हुए कहा कि वह अपने चीनी समकक्ष शी जिनपिंग से अभी बात नहीं करना चाहते।